आपको याद होगा पिछले दिनों हमने आपको मृत्यु और मोक्ष की वेटिंग लिस्ट के बारे में बताया था, लेकिन आज हम आपको Vaccine की वेटिंग लिस्ट के बारे में बताएंगे। और यह भी एक कतार की तरह है जिसमें अब तक देश के लगभग ढाई करोड़ लोग इस कतार में लग चुके हैं। अब आप ये भी सोचिए, हमने आपको रोहित की कहानी अभी आपको बताई। रोहित बयालीस साल के थे, रोहित को यह Vaccine नहीं लगी थी, लेकिन अगर रोहित को यह Vaccine लग चुकी होती अब तक तो रोहित की जान नहीं जाती। रोहित को संक्रमण तो हो जाता, क्योंकि बहुत सारे लोगों को हुआ है संक्रमण, लेकिन रोहित की स्थिति इतनी खराब नहीं होती और रोहित आज भी हमारे बीच होते। और कुछ हफ्तों के बाद आपको रोहित सरदाना की आवाज फिर से अपने घर में सुनाई देने लगती, आपको फिर से रोहित सरदाना के ट्वीट्स अपनी टाइमलाइन पर दिखने लगते। ये वो बात है जो एक Vaccine कर सकती है। यानी ये 18 से 44 वर्ष तक की उम्र के वो लोग हैं जिन्होंने 28 अप्रैल के बाद Vaccine लगवाने के लिए रजिस्ट्रेशन तो करवा लिया है, लेकिन Vaccine उन तक पहुंचेगी नहीं। और ये संख्या हर घंटे के साथ बढ़ रही है, हर घंटे के साथ ये कतार लंबी होती चली जा रही है। लेकिन बड़ी बात यह है कि इनमें से अब तक किसी भी व्यक्ति को Vaccine लगवाने की तारीख नहीं मिली है, अपॉइंटमेंट नहीं मिला है, और इसलिए हम इसे Vaccine की वेटिंग लिस्ट कह रहे हैं। अब सवाल है कि रजिस्ट्रेशन तो हो गया आपका, लेकिन आपको Vaccine कब मिलेगी? इसी का पूरा हिसाब किताब आज हम आपको सरल भाषा में देंगे। लेकिन उससे पहले आप ये जान लीजिए कि किन किन राज्यों में कल से यानी 1 मई से 18 साल से ऊपर के लोगों को Vaccine नहीं मिलेगी। इनमें सबसे पहला राज्य है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र सरकार के मुताबिक कोविशील्ड बनाने वाली company Serum Institute of India ने उससे 15 मई तक का समय मांगा है। यानी महाराष्ट्र सरकार की माने तो वहां 15 मई से पहले राज्य सरकार को Vaccine नहीं मिलेगी। महाराष्ट्र ने सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया से Vaccine की 7 करोड़ डोज मांगी है। दूसरा राज्य है जहां आपको नहीं मिलेगी Vaccine, दिल्ली। दिल्ली में भी 1 मई से टीकाकरण अभियान शुरू नहीं हो पाएगा और मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कहा है कि 3 मई तक अगर दिल्ली को Vaccine मिल गई तो vaccination शुरू हो जाएगा। दिल्ली सरकार ने 3 लाख Vaccine का ऑर्डर दिया है और बाकी 50 लाख डोज के लिए उसे और इंतजार करना पड़ेगा। इसके अलावा मध्य प्रदेश, गुजरात, पंजाब और तेलंगाना, ये वो राज्य हैं जो इसलिए कल से vaccination शुरू नहीं कर पाएंगे क्योंकि इन राज्यों के पास Vaccine हैं ही नहीं और जो ऑर्डर राज्य सरकारों ने दिया है उसमें अभी और समय लग सकता है उसकी डिलीवरी में। राजस्थान, छत्तीसगढ़, कर्नाटक और तमिलनाडु ने भी साफ कर दिया है कि अभी इन राज्यों में भी 18 साल से ऊपर के लोगों का vaccination शुरू नहीं हो पाएगा। इन सारी बातों का एक लाइन में सार यह है कि अभी आपको Vaccine के लिए और इंतजार करना होगा। कितना इंतजार करना होगा अब इसका एक अंदाजा आपको बताते हैं। इस समय भारत में दो Vaccine लगाई जा रही हैं, पहली है कोविशील्ड और दूसरी है कोवैक्सीन। अगर इन दोनों Vaccine का कुल उत्पादन जोड़ दें तो हमारे देश को हर महीने इनकी सात करोड़ से आठ करोड़ डोज मिल रही हैं, जिनमें से पंद्रह परसेंट डोज पहले दूसरे देशों को भेजी जा रही थी, लेकिन अब इस पर केंद्र सरकार ने रोक लगा दी है। इस लिहाज से देखें तो अब सात से आठ करोड़ डोज भारत में ही इस्तेमाल हो रही हैं, लेकिन क्या इतनी डोज काफी हैं? एक अनुमान के मुताबिक अगर इस साल के अंत तक देश की अस्सी परसेंट आबादी को Vaccine लगानी है तो हर महीने सत्रह करोड़ डोज की जरूरत पड़ेगी, जबकि मौजूदा परिस्थितियों में दोनों Vaccine का कुल उत्पादन हर महीने इसका आधा भी नहीं है। और यही वजह है कि देश में हम Vaccine का ये संकट देख रहे हैं। अगर आपको ये सब बहुत जटिल लग रहा हो तो आप इसे इस उदाहरण से समझिए। सोचिए एक परिवार में पांच लोग रहते हैं और इन पांच लोगों में से चार लोग एक व्यक्ति की कमाई पर ही निर्भर हैं, यानी अर्निंग मेंबर एक ही है। ऐसी स्थिति में परिवार की निर्भरता एक व्यक्ति पर ज्यादा बढ़ जाएगी और वो सभी लोगों की जरूरतों को शायद पूरा नहीं कर पाएगा। और Vaccine पर भी ऐसा ही हो रहा है। बनाने वाली कंपनियां सिर्फ दो हैं और आबादी है एक सौ पैंतीस करोड़, यानी हम इन कंपनियों की उत्पादन क्षमता पर ही पूरी तरह से निर्भर हैं। इसे आप कुछ और आंकड़ों से समझिए। एक अनुमान के मुताबिक अगर देश में अठारह साल से ऊपर के सभी लोगों को Vaccine लगाई जाती है तो हर महीने Vaccine की बाईस करोड़ डोज की जरूरत पड़ेगी, लेकिन अभी बन रही हैं औसतन आठ करोड़, यानी Vaccine की सप्लाई सीमित है क्योंकि Vaccine बनाने वाली कंपनियां भी सीमित हैं। यहां एक मुश्किल बात यह भी है कि अभी कई राज्यों के पास पैंतालीस साल से ऊपर के लोगों को Vaccine लगाने के लिए भी Vaccine की पर्याप्त डोज नहीं बची है। तीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस तक कुल उपलब्ध डोज की संख्या है एक करोड़ बीस लाख, सिर्फ एक करोड़ बीस लाख। किस राज्य के पास कितनी डोज बची हैं वो आप इस नक्शे के जरिए समझ सकते हैं। आज जब हमने इन आंकड़ों का विश्लेषण किया तो ये समझ में आया कि इस समय सबसे ज्यादा जरूरी है Vaccine का उत्पादन बढ़ाना और इसके लिए Vaccine को पेटेंट से मुक्त करना होगा। और हम क्यों कह रहे हैं ऐसा, अब ये समझिए। पेटेंट से मुक्त किए बिना काम चलने वाला नहीं है। पेटेंट एक तरह का कानूनी अधिकार होता है जो किसी संस्था, किसी व्यक्ति, किसी प्रोडक्ट, किसी डिजाइन या खोज या किसी सर्विस पर उस कंपनी को या व्यक्ति को एकाधिकार देता है। यानी अगर किसी कंपनी ने कोई प्रोडक्ट बनाया है और उस प्रोडक्ट का पेटेंट उसके पास है तो कोई दूसरी कंपनी उस प्रोडक्ट की नकल नहीं कर पाएगी। कुल मिलाकर पेटेंट जिसके नाम पर है उसकी खोज या प्रोडक्ट के इस्तेमाल पर उसे ही पूरा फायदा मिल सके, इसके लिए यह नियम बना है।
इसीलिए जो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया है उसका जो पेटेंट है वो कोविशील्ड पर उसका पेटेंट है और बायोटेक का जो है वो पेटेंट जो है वो कोवैक्सीन पर है, भारत बायोटेक। कोई दूसरी कंपनी इन वैक्सीन्स को नहीं बना सकती। लेकिन हमारा मानना है कि वैक्सीन पर फायदे वाला यह नियम इस समय लागू नहीं होना चाहिए। जब इतनी क्राइसिस की सिचुएशन है तो ऐसे में फायदे के बारे में नहीं सोचना चाहिए, इसके लिए अलग व्यवस्था होनी चाहिए और भारत इस दिशा में कोशिश कर भी रहा है। कुछ दिन पहले भारत सरकार ने वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से वैक्सीन्स को, कोरोना की वैक्सीन्स को पेटेंट मुक्त करने के लिए कहा था और यह मामला अब तक विचाराधीन है। इससे फायदा यह होगा कि अगर ये सारी वैक्सीन पेटेंट मुक्त हो जाती हैं तो इनका फॉर्मूला बाकी की दूसरी फार्मा कंपनियों के साथ शेयर किया जा सकता है और दुनिया भर की फार्मा कंपनियां जो हैं वो इन वैक्सीन्स को बना सकती हैं और जैसे ही बड़ी संख्या में वैक्सीन बनाने लगेंगी कंपनियां तो वैक्सीन्स की जो कमी है ये दूर हो जाएगी। अब आप ऐसा समझिए कि हमारे देश में इस समय तीन हजार छोटी बड़ी फार्मा कंपनियां हैं जो दवाइयां बनाती हैं, तीन हजार, जिनके पास लगभग दस हजार के आसपास फैसिलिटीज हैं, फैक्ट्रियां हैं जो कि दवाइयां बनाती हैं। अगर हमने इन दोनों वैक्सीन्स को पेटेंट मुक्त कर दिया और इन तीन हजार कंपनियों को हमने दे दिया कि आप अब ये वैक्सीन बनाना शुरू कीजिए, अब ये पेटेंट मुक्त हो चुकी है, तो आप सोचिए एक महीने के अंदर ही हम अपनी सारी कमी पूरी कर सकते हैं। उन तीन हजार में से भी अगर आप सोचिए अगर हजार भी बनाने लगे, पांच सौ भी बनाने लगे, तीन हजार में से सिर्फ तीन सौ कंपनियां भी अगर ये वैक्सीन बनाने लगें तो ये कमी तुरंत दूर हो जाएगी। इसके अलावा आज भारत की सुप्रीम कोर्ट में भी एक याचिका दायर हुई है जिसमें यह मांग की गई है कि वैक्सीन का उत्पादन बढ़ाने के लिए भारत सरकार थर्ड पार्टी कंपनियों को कंपलसरी लाइसेंस जारी करे ताकि वो भी इस वैक्सीन का निर्माण कर सकें। अब आपको बताते हैं कि अगर सरकार चाहे तो ऐसा कर सकती है। द पेटेंट एक्ट 1970 के सेक्शन बानवे में लिखा है कि भारत सरकार किसी प्राकृतिक आपदा या महामारी के समय जनहित में किसी भी वस्तु, उपकरण या दवाइयां बनाने का लाइसेंस थर्ड पार्टी कंपनीज को दे सकती है। यानी वैक्सीन को पेटेंट मुक्त कर सकती है भारत सरकार और इसका लाइसेंस दूसरी कंपनियों को दे सकती है। जैसा मैंने आपको बताया, भारत में इस समय तीन हजार फार्मास्यूटिकल कंपनियां हैं जिनकी देश में लगभग साढ़े दस हजार फैक्ट्रियां चल रही हैं, लेकिन वैक्सीन इन तीन हजार में से सिर्फ दो कंपनियों में ही बन रहा है। और ऐसा इसलिए है क्योंकि बाकी की कंपनियों के पास इस वैक्सीन को बनाने के लिए लाइसेंस नहीं है। वैक्सीन्स को पेटेंट मुक्त करना इसलिए अब बहुत जरूरी है क्योंकि अगर ऐसा होता है तो भारत में जो दो कंपनियां वैक्सीन का उत्पादन कर रही हैं उनके अलावा दूसरी कंपनियां भी वैक्सीन बना सकेंगी और इससे वैक्सीन की कमी का जो संकट है वो समाप्त हो जाएगा। हाँ, इसके लिए फायदे वाली जो थ्योरी है उसे भूलना होगा, क्योंकि इस समय आपने ये भी देखा होगा महामारी तो आम आदमी के लिए होती है, हमारे और आपके जैसे लोगों के लिए महामारी होती है, लेकिन महामारी में भी एक बहुत बड़ी बिजनेस अपॉर्चुनिटी छिपी होती है, व्यवसाय करने का बहुत बड़ा मौका छिपा होता है। और आपने देखा होगा पिछले एक साल से जहां दुनिया इतनी मुसीबत से घिरी हुई है, लोग मर रहे हैं, लाखों की संख्या में मर रहे हैं लोग, लेकिन बहुत सारी कंपनियां ऐसी हैं जो पिछले एक साल से ज़बरदस्त मुनाफा कमा रही हैं। एक और रिपोर्ट आई थी जो मुझे अभी याद पड़ रही है, जिसमें ये कहा गया था कि दुनिया भर की बड़ी-बड़ी कंपनियों के जो सीईओज हैं उनकी तनख्वाहें बढ़ गई हैं, उनके बड़ी-बड़ी कंपनियों के फ़ायदे जो हैं वो और ज़्यादा मुनाफे बढ़ गए हैं और बहुत सारे लोगों ने पैसा कमाया है। आज भी आप देख सकते हैं हमारे अपने देश में कालाबाजारी हो रही है। हो सकता है बहुत सारे अस्पताल आज भी पैसा कमा रहे होंगे, कालाबाजारी के ज़रिए पैसा कमा रहे होंगे, दवाई बनाने वाली कंपनियां बहुत पैसा कमा रही होंगी। और अमेरिका, ब्रिटेन और रशिया जैसे बड़े देशों को अब इसमें पहल करनी होगी, क्योंकि ये वो देश हैं जहां Vaccine पर पेटेंट का कंपनियों को बहुत फायदा होता है। ये लाखों करोड़ रुपए का व्यवसाय है। और बड़ी बात यह है कि क्या ये अंतर्राष्ट्रीय कंपनियां इतने बड़े पैसे को क्या इस तरह जाने देंगी? फाइजर जैसी बड़ी कंपनी तो कई गरीब देशों में ईस्ट इंडिया कंपनी की तरह काम कर रही है और इन देशों की राष्ट्रीय संपत्ति को फाइजर जैसी कंपनियां अपने यहां गिरवी रखने के लिए दबाव बना रही हैं, जिसकी वजह से आज हम Vaccine को लेकर फ्री फॉर ऑल की मांग करते हैं और हमें लगता है कि इस पर पेटेंट नहीं होना चाहिए। Vaccine की तरह आपने देख लिया, Vaccine तो बहुत कम है और Vaccine का जो ये जो कमी है इसको कैसे दूर करना है, इसका एक सॉल्यूशन आज हमने देश के सामने रखा है, दुनिया के सामने रखा है। ऐसा नहीं है कि ये असंभव सा काम है, लेकिन इन बड़ी-बड़ी कंपनियों को अपना मुनाफा छोड़ना होगा। अब बड़ी बात यह है कि देश की जो सरकार है, बड़े-बड़े देशों की जो सरकारें हैं और ये जो बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं, इनके सामने एक तरफ है इंसान का जीवन और दूसरी तरफ है मोटा मुनाफा। ये दोनों में से किसको चुनती हैं ये अब आगे देखना है और ज़्यादा चांस इसी के हैं कि ये सारी कंपनियां पैसे को चुनेंगी, इंसान के जीवन को नहीं चुनेंगी। Vaccine की तरह ऑक्सीजन की वेटिंग लिस्ट भी बहुत लंबी है, इसलिए आज हम आपको ये भी बताएंगे कि देश में ऑक्सीजन का हिसाब किताब क्या है। तो Vaccine की वजह से लोग मर रहे हैं, जो Vaccine की वजह से बच जाते हैं वो ऑक्सीजन की वजह से मर जाते हैं। इस समय भारत में प्रतिदिन ऑक्सीजन का कुल उत्पादन 7,127 मीट्रिक टन है, जिसमें से 4,000 मीट्रिक टन मेडिकल ऑक्सीजन पहले अस्पतालों में इस्तेमाल होती थी, लेकिन अब इसकी मांग 76% तक बढ़ गई है और देश में ऑक्सीजन का जितना उत्पादन अभी हो रहा है उतनी ही खपत भी इस समय हर दिन हो रही है। ऑक्सीजन की कमी की तरह ऑक्सीजन की सप्लाई भी आज एक बड़ी चुनौती है।
हमारे देश में ऑक्सीजन टैंकर्स की कुल संख्या अभी लगभग 1200 है। सोचिए, पूरे देश में सिर्फ 1200 ऑक्सीजन टैंकर्स हैं जो एक बार में सिर्फ 16,000 मीट्रिक टन ऑक्सीजन की सप्लाई कर सकते हैं। इस हिसाब से देखें तो ऑक्सीजन टैंकर्स की संख्या पर्याप्त लगती है, लेकिन ऐसा है नहीं। असल में ये सभी टैंकर्स अस्पतालों तक ऑक्सीजन पहुंचाने में औसतन सात दिन का समय लेते हैं और इससे हर दिन की सप्लाई पर असर पड़ता है। अभी इन टैंकर्स के लौटने का इंतजार करना पड़ता है। एक टैंकर पहले ऑक्सीजन छोड़कर आएगा, फिर वापस फैक्ट्री आएगा और रीफिल होने के बाद फिर दोबारा जाएगा। इसी में समय लग रहा है। तो बड़ी बात आपके लिए समझने की यह है कि देश में ऑक्सीजन की कमी नहीं है, ऑक्सीजन तो बन रही है, लेकिन ऑक्सीजन को अस्पतालों तक कैसे पहुंचाएं, वो जो पाइपलाइन है उसमें समस्या है। अगर भारत इन टैंकर्स की संख्या को डबल कर ले तो ऑक्सीजन की ये सप्लाई ठीक हो सकती है, ये परेशानी भी खत्म हो सकती है। और इसके अलावा भारत को मेडिकल ऑक्सीजन का उत्पादन बढ़ाने की जरूरत है, क्योंकि एक अनुमान के मुताबिक भारत को प्रतिदिन कोरोना मरीजों के लिए तेरह हजार मीट्रिक टन ऑक्सीजन चाहिए अभी, जो पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा है। यानी पूरी दुनिया में इस समय सबसे ज्यादा ऑक्सीजन हमारे देश को चाहिए, लेकिन मौजूदा उत्पादन लगभग सात हजार मीट्रिक टन का ही है। इस समय हमारा देश Vaccine और ऑक्सीजन के अलावा अस्पतालों में बेड्स की कमी के संकट से भी गुजर रहा है। इसलिए अब इसके बारे में भी जानिए। ये जानकारियां बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए ध्यान से सुनिएगा। अभी भारत में हर दिन कोरोना वायरस से तीन लाख से ज्यादा मरीज संक्रमित हो रहे हैं और बहुत जल्द ये आंकड़ा एक या दो दिन में चार लाख के आसपास पहुंच जाएगा। अगर एक मरीज पर कम से कम पांच, लेकिन एक अनुमान के मुताबिक हर एक मरीज पर कम से कम पांच मरीज ऐसे हैं जो संक्रमित तो हैं लेकिन उन्हें उन्होंने अपना टेस्ट नहीं कराया है। इस हिसाब से देखें तो अनुमान यह है कि भारत में हर दिन पंद्रह लाख लोग संक्रमण का शिकार हो रहे हैं। अब अगर ये मान लें कि इनमें से पांच प्रतिशत मरीजों को अस्पतालों में आईसीयू बेड्स की जरूरत है तो ये संख्या हो जाएगी पिछहत्तर हजार। एक मरीज औसतन दस दिन से चौदह दिन तक आईसीयू बेड पर रहता है और अस्पतालों में बेड्स का संकट यहीं से शुरू होता है। वो ऐसे कि इस समय देश में पिछहत्तर हजार से पिचानवे हजार आईसीयू बेड्स ही मौजूद हैं। पिछहत्तर से पिचानवे हजार, जो मौजूदा स्थिति के हिसाब से एक दिन में ही भर जाएंगे। यानी अगले दस से चौदह दिन तक जो मरीज आएंगे उन्हें अस्पतालों में आईसीयू बेड्स मिलेंगे ही नहीं। और यही इस समय हो रहा है, क्योंकि जितनी हमारी क्षमता है वो तो पहले दिन ही भर गई, और जो पहले दिन भर गए बेड्स, यानी समझिए अगर पिछहत्तर हजार बेड्स पहले दिन ही भर गए हैं तो फिर ये बेड्स अगले दस दिन तक तो खाली होने वाले नहीं। तो दस दिन में जो बाकी के लोग आ रहे हैं जिन्हें जरूरत है आईसीयू बेड्स की, वो कहां जाएंगे? इसलिए बाहर लाइन लगी हुई है।
अगर इस समस्या को हल करना है तो सरकार को पांच लाख, कम से कम पांच लाख नए आईसीयू बेड्स देश के अस्पतालों में बढ़ाने होंगे। लेकिन क्या इससे सब कुछ हो जाएगा? समझने वाली बात यह है कि अस्पतालों में मरीजों का इलाज बेड्स नहीं करते, बल्कि डॉक्टर करते हैं और स्वास्थ्य कर्मचारी करते हैं, नर्स करती हैं, और उनकी अच्छी देखभाल के लिए पर्याप्त नर्सिंग स्टाफ की भी उतनी आवश्यकता है जितनी डॉक्टरों की, और इनकी संख्या हमारे देश में बहुत ही कम है। तो अगर आपने अस्पताल बना लिए, बेड्स भी बढ़ा दिए, लेकिन अगर आपके पास डॉक्टर ही नहीं है, स्वास्थ्य कर्मचारी ही नहीं है, तब आप क्या करेंगे? कोरोना महामारी से पहले भारत में 1400 से ज्यादा मरीजों पर सिर्फ एक डॉक्टर उपलब्ध था, औसतन हर 1400 लोगों पर एक डॉक्टर। लेकिन आज स्थिति और खराब हो गई है। इस समय सरकारी अस्पतालों में छिहत्तर परसेंट स्वास्थ्य कर्मियों की कमी है और संकट आने वाले दिनों में और गहरा हो सकता है। ऐसी आशंका है कि 11 मई से 15 मई के बीच भारत में कोरोना के सक्रिय मरीजों की संख्या 33 से 45 लाख के बीच में होगी और तब हमें बहुत बड़ी संख्या में डॉक्टर्स और मेडिकल स्टाफ की जरूरत पड़ेगी जो हमारे पास है नहीं। यानी इस समय हमें अस्पतालों में बेड्स के साथ-साथ डॉक्टरों की भी बहुत जरूरत है, क्योंकि आप अस्पतालों में बेड से अपने मरीजों का इलाज नहीं करवा सकते।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.